दोस्तों आप सबी का बहुत बहुत स्वागत है अमारे चैनल में इस वीडियो के अंदर अब यहां लूसेंट समानने ग्यान इस से रिलेटेड जो है इंपोर्टेंट फोटे कोश्चन इस वीडियो में देखने वाले हैं जो कि आपके आने वाले एक्षान से रेल बे, ससी, स से जीडी, यूपी पुलिस है, बिहार सिबिल कोट है और आना वाले सब भी परत योगिता परिक्षा के लिए यह काफी इंपोर्टेंट है तो दोस्तों आप इस वीडियो बहुत ध्यान से लास्तिक देखिए चैनल पर आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल में बेल स्थितिक तंत्र का उधाराण है तो देखें करेक्ट आंसर ओप्षन बी हो जाएगा जील जो है ये प्राकिर्तिक के परिस्थितिक तंत्र का उधाराण है कुश्या नमबर टू है परिस्थितिक तंत्र के स्वपोसी घटक कौन होते है तो करेक्ट आंसर ओप्षन सी हो जा खेती के लिए कौन से मिटै सरवाधी कूपईूकत है, तो ये करेक्ट आंसर, ऐप संसी हो जाएगा, लाटराइट मिटै, ठीक है, इसके अलावा, भारत में कितने परकार के मिटिया पाई जाती है, तो देखे भारत में जो है, टोटल आठ परकार के मिटिया पाई जाती है, जो यहाँ पर हमने लिखे हैं, देखें, पहला जलोड मिटे, दूसरी काली मिटे, तीसरी लाले पिली मिटे, चोथी लाटराइट मिटे, पाचवे, सुस्क मिरिदा, छटा जो है, लोण मिरिदा, साथवा पिटमय मिरिदा, पर अबैगने केर्णे किस परकार के कैंसर का कारण बनती है, तो ये तो अच्छा कैंसर का कारण बनती है, ठीक है, अप्सन भी यहाँ पर करेक्ट हो जायेगा, कुश्य नमबर पांच है, निमने लिखेत में से कौन ग्रेन हाउस गैस का उधारण नहीं है, कौन ग्रेन उस गैस का उधारण नहीं है, कुश्य नमबर शिक्स है, निमने लिखेत में से कौन सा पर्यावरण को स्वक्ष रखने के लिए सर्वत्ताम है, कौन सा पर्यावरण को स्वक्ष रखने के लिए सर्वत्ताम है, तो करेक्ट आंसर D हो जायेगा, सौर सेल, ठीक है, सौर सेल ये पर्यावरण को स्वक्ष रखने के लिए सरुतम है, question number 7 है, जैवा इंधन के संबद में कौन से कथन सत्ते नहीं है, correct answer अप्षन ये हो जाएगा, जैवा इंधन लागत प्रभावी होता है, ये जैवा इंधन के संबद में सत्ते नहीं है, बागी ये तीनों correct है, जैवा इंधन मक्का से भी बनता है, जैवा इंधन परिस्थिति की अनुकूल होता है, और जैवा इंधन उर्जा संकट के समधान में युगदान दे सकता है, तो यहाँ पर ये जैवा इंधन के बारे में तीनों यहाँ पर correct है, अगला question है, अफ्रिका का सर्वोच परवत घर माँउंट कीली मंझा रो इस्तित है, कीली मंझा रो कहां पर इस्तित है, तो देखें कीली मंझा रो जो है, तंजानिया में, कहां पर है। तंजानिया और संडी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा question number 9 है भारत के किस भाग में लोटते हुए मांसुन के कारण बरसा होती है तो ये होती है तमिलाडू में ठीक है answer हो जाएगा question number 10 है राष्टिय जोल संसाधन परिषद के गठन कप किया गया था तो ये 1983 हिस्वी में ठीक है 1983 हिस्वी में किया गया था answer हो जाएगा C भारत में करमचारी राज्य बीमा योजनाई शुरुवात किस वर्स की गई बारत में करमचारी राज्य बीमा योजनाई शुरुवात किस वर्स की गई तो ये 1952 में की गई 1952 option B यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा question number 12 है दिये गए बिकलपो में किसे सेवा छेत्र भी कहा जाता है तो सेवा छेत्र तिरितियक छेत्र को बोला जाता है ठीक है answer हो जाएगा C question number 13 है वास्त्विक सकल घरेलू उत्पाद को किस पर मापा जाता है तो ये समिक्रित दाम पर ठीक है समिक्रित सोरी इस्थिर दाम पर मापा जाता है इस्थिर दाम होगा answer हो जाएगा D question number 14 है समान कारे के लिए समान बेतन भारत्य सम्विधान के निन्मे से किस में सुनेशित किया गया है तो समान कारे के लिए समान भेतन जो है किस में सुनेशित किया गया है राज्जे के नीति निर्द सक्ततों में ठीक है answer हो जाएगा B question number 15 है निमनलेखित में से किस को अपने कर्तब्यों के पालन में भारत की राज्जे छेत्र में सभी नियालियों में सुनवाई का अधिकार है किस को है तो ये माहा नियावादी को है ठीके माहा नियावादी को अपने कर्थव्यों को पालन में भारत की राज़ी छेत्र में सभी नियालों में सुनवाई के आधिकार है याद रखना है कुश्य नंबर 16 है निमनल इखित में से किस सम्विधान संसुधन द्वारा लोकसभा तथा विधान सभाओं की सीटों की संख्या में बस द्वार 26 तक कोई परिवर्तन नहीं करने का प्रावधान किया गया है तो किस सम्विधान संसुधन के द्वारा किया गया है तो ये 84 वा संविधान संसोधन के द्वारा किया गया है लोकसबा तथा विधान सबाओं के सीटों की संख्या में द्वार 26 तक जो है कोई परिवर्तन नहीं करने का प्रावधान है याद रखना है अगला कुश्यन है संविधान के किस अनुशेद के अंत्रगात संख की राश्पती में नहीं थय तो करेक्ट आणसर बी हो जाएगा अनुशेद तीरपन में ठीके अनुशेद तीरपन के अंत्रगात जो है संकी कारेपाली का संविधान के संवंध्य सक्ति राश्पती में नहीं थय अगला कुश्यन है भारत का सबसे बड़ा साहर कौन सा है तो यह है मुंबई, मुंबई आंसर हो जाएगा यह, भारत का सबसे चौड़ी नदी कौन सी है, भारत का सबसे चौड़ी नदी कौन सी है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ब्रहमपुत्र जो है भारत की सबसे चौड़ी नदी है, एक बरस में कम से कम कितनी बार संसत की बैठक होन आवस्यक है, दो बार, दो बार आंसर हो जाएगा B, भारत में एक नया राज्य श्रीजित करने वाला बिधियक को पारित होना आनिवार है, तो ये संसद में सधारण बहुमत द्वारा, आंसर हो जाएगा B, भारत में पंचायती राज ब्यवस्ता का सिल्पिक किसे कहा जाता है, B, R, महता को, B, R, महता अंसर हो जाएगा C, निमनलगखित में से किस अधिनियाम द्वारा अपरत्यक से चुनाव परणाली की शुरुआत हुई, दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो पली वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में सेर कर सकते हैं, चैनल पनाया है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन प्रेस करें, अगला कुश्यन है, लिखित सम्विधान के अधारना किस देश की देन है, फ्रांस की देन है, अंसर हो जाएगा D, उडिशा में कोर्णार्क मंदिर का निर्माड किस ने करवाया था, तो ये राज-राज प्राथम ने करवाया था, राज-राज प्राथम अप्शन C, यहां पर करेक्ट हो जाएगा, सल्तनत काल में सबसे बड़ा समराज ये किस का था, महमद बिन तुगलक, महमद बिन तुगलक का था, अंसर हो जाएगा C, कि सल्तनत काल में गयर मुसल्मानों से लिया जाने वला धार्मिक और क्या कहलाता था तो यह जजिय कहलाता था क्या जजिया आंसर हो जाएगा डी कुश्शन नंबर 28 है साहं जाके सासन काल में आए भिदेसी यात्रियों पर विचार कीजिये तो इनकी काल में बारबोसा आये थे बारबोसा क्योल चार यहांपर ओप्षन C करец हो जाएगा अगला कुशन है नेवने लेखित मैंसे किसासर का उलेख है राज बेटकर यानि हाथियों का सिकारी के रूप में जाना हाथियों के सिकारी के रूप में किया गया है किनका उलेख किया गया है देवराई दूतियों का देवराई दूतियों का उलेख जो है राज बेटकर यानि हाथियों का सिकारी के रुप में इनका उलेक किया गया है अगला कुश्चन है कितने बर्स कठीन तपस्या के बाद भगवान बुदु को ग्यान की प्राप्ति हुई छे बर्स की कठिन तपस्य बाद जो है भगवान बुधु को ज्यान की प्राप्ति होई थी महत्मा गाधी द्वारा चलाया गया प्रथम जन आंदुलन था तो ये था असायोग आंदुलन असायोग आंदुलन ओप्शन बी करेक्ट हो जाएगा भारत में मिट्टी बचाव अंदुलन कहां से प्रारंब हुआ कहां से महराष्ट आंसर हो जाएगा अप्शने कुश्यन नम्बर 33 है गाउ में आयोजित होने वाला भारते राष्ट ये कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन कब हुआ 1927 में आंसर हो जाएग भी सुबास चंद्रबोस को देशनाय की उपाधिक किसके द्वारा दिया गया सुबास चंद्रबोस को देशनाय की उपाधिक किसके द्वारा दिया गया रभीना टाइगूर के द्वारा रभीना टाइगूर आंसर हो जाएग भी सकर के मिश्रान के दोरान कौन सा योगी खमेशा बनता है तो इथाइल एलकोहल बनता है अप्सन भी यहां पर करेक्ट हो जाएगा रक्त कैंसर को नियंतरित करने में किस समस्थाने का उपयोग किया जाता है रक्त कैंसर को नियंतरित करने में किस समस्थाने का उपयोग किया जाता है कोवाल्ड सिष्टी क्या किया जाता है आंसर हो जाएगा यह निमनलेखित में से किस परकार के कोईले में कार्बन की मातरा सरवाधिक होती है करेक्टर अंसर D हो जाएगा, इंथरासाइट कोईले में कारवन की मातरा सबसे अधिक है, 90% से भी ज्यादा होती है, ठीक है, निमने लेखित में से कौन से रासायन, रगत को से याने ब्लोड बैंक में मिला कर रखा जाता है, कौन से रासायन रखा जाता है, मैगनेसियम नाइटरेट और सोडियम नाइटरेट, यहाँ पर B और C जो है, दोनों करेक्ट हो जाएगा, मैगनेसियम नाइटरेट और सोडियम नाइटरेट, अगला कुश्यन है, निमने लेखित में से कौन हरित गरिह गैस नहीं है, कौन हरित गरिह गैस नहीं है, आक्सीज बनता है रेटीना के पीछे बनता है काहना पर रेटीना के पीछे आंसर हो जाएगा भी उसके बाद यहाँ पर हमारा अगला कुश्चन है है इलेक्ट्रोलाइटिक सेल ऊर्जा का परिवर्तन करता है तो दोस्तों यह आपके लिए उमर कुश्चन रखते हैं ठीक है यदि आपको इसका आंसर पता हो तो comment box में जरूर बाता है और वीडियो पसंद आया हो तो please वीडियो को like जरूर करें अपने दोस्तों में share कर सकते हैं चैनल पनाया है तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन जुरूर से प्रेस करें ठीक है मिलते हैं अगले वीडियो में नमस्कार चैहिंद चैह भारत